कर लेते हैं Indiabulls real estate developers की क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो Indiabulls Real Estate में आप देख रहे होगे स्टॉक में आज तेजी देखने को मिली और 6 से 7% का अपमूव देखने को मिला। वेल रेजिस्टेंस के नियर बाय है, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा हर्डल होते हुए जा रहा है ऊपर की दिशा में। बात करते हैं यहाँ पे तो 145 का स्टॉक में यहाँ पे आज हाई देखने के आसपास, फिर क्लोज भी हुआ 143 के अराउंड। अब यहाँ पे ज़्यादा हर्डल जो बन रहे हैं वो इन लेवल्स के बन रहे हैं, क्योंकि पहले यहाँ से रिवर्सल आया था और ट्रेंड लाइन का हर्डल था ऊपर की दिशा में। तो अभी भी ट्रेंड लाइन कोई बड़ी नहीं है, थोड़ा ही ऊपर डिफरेंस किया है, डेढ़ सौ के आसपास के टारगेट अभी भी बनेंगे। अब बात आती है कि डेढ़ सौ के आसपास ही बनेंगे क्या, इसके ऊपर जाएगा नहीं क्या कभी? अब वो सारी चीज़ों का इंपॉर्टेंस हैगा कि आप देखें स्टॉक के नतीजे भी आने वाले हैं। वेल यहाँ पे डेट सही नहीं है, ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल, वो ट्वेंटी सिक्स अप्रैल हैगा। यहाँ पे देखें आप तो ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को स्टॉक के नतीजे हैं और वो सारी चीज़ें फिर आपको समझ आएंगी। अगर नतीजे अच्छे आते हैं तो फिर यहाँ डेढ़ सौ क्या, फिर आपको आने वाले दिनों में दो सौ का आंकड़ा भी देखने को मिलेगा Indiabulls Real Estate में। वो मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब भी stock near by trend line के करीब आता है तो यहीं से रिवर्सल आ जाता है और सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं रिजल्ट्स पे। अगर रिजल्ट्स किसी भी कंपनी के अच्छे हों और वो एक कंसिस्टेंसी के साथ ऊपर की दिशा में सही चल रहे हो या फिर लीनियर मोमेंटम के साथ सही चल रहे हो तो फिर स्टॉक में तेज़ी बनी रहती है। अब यहाँ पे क्या होता है, इंडिया बुल में एक नतीजे कभी अच्छे रहते हैं, कभी बिगड़ जाते हैं, इसी वजह से यहाँ पे मिसमैच भी देखने को मिलता है। जो पुराने हैं यहाँ पे आप देखें तो अर्निंग्स यहाँ पे स्टैंडर्डाइज हुई हैं, इसके पहले भी कुछ सिनेरियो ऐसे ही रहेगा तो मिसमैच हो जाता है। दिस इज द रीजन कि स्टॉक ऊपर की दिशा निर्धारित सही से कर नहीं पाता है। पहले भी आप देखें यहाँ पे जब रिजल्ट आए स्टॉक के थर्टीन फाइव के आसपास तो थोड़े वीक रहे और इसीलिए यहाँ पे स्टॉक जब तेज़ी पकड़ रहा था तो यहाँ से फिर एक स्लम्प आ गया स्टॉक में। स्लम्प के बाद अब फिर से स्टॉक ने वी शेप की एक रिकवरी ली थी और वो रिकवरी काम करती हुई नजर आई। फिलहाल स्टॉक में फिर से एक छोटा सा करेक्शन बना और यहाँ से फिर से ऊपर की दिशा निर्धारित हो रही है। तो कुछ ऐसे चलते हुए नजर आ रहा है स्टॉक अपन को। अब बात आती है कि स्टॉक में डेढ़ सौ के बाद क्या टारगेट रहेंगे। डेढ़ सौ के बाद के टारगेट आपके सामने जो रहेंगे वो रहेंगे वन फिफ्टी फाइव के। वन फिफ्टी फाइव साइकोलॉजिकल लेवल के बाद एक ऐसा लेवल होता है जहां तक सेलर्स काफ़ी हैवी होते हैं और उनका मूव यही रहता है कि स्टॉक को कैसे भी करके साइकोलॉजिकल लेवल के अंदर निकाला जाए और कहीं ना कहीं ट्रेंड लाइन के अंदर क्लोज कराया जाए, जिससे कि इन्वेस्टर्स वीकनेस देखने को मिले और यहाँ पे with the low confidence stock धीरे धीरे करके नीचे की दिशा निर्धारित करे। तो यहाँ पे आपको जो एक हर्डल देखने को मिलेगा वन फिफ्टी फाइव, वन फिफ्टी सिक्स तक रहेगा। ये सस्टेन करता है तो यहाँ पे क्या होता है, एक मूव बनेगा और यहाँ पे एक अच्छी रिकवरी देखने के बाद रिटेस्टिंग होने के बाद फिर कंफर्मेशन रहेगा वन फिफ्टी फाइव, फिर ऊपर की दिशा सही चलते हुए नजर आएगा। तो आने वाले दिनों में फिर अपन को स्टॉक में वन सिक्सटी और वन सिक्सटी फाइव, वन सेवेंटी ऐसे करके टारगेट्स अपन को ऊपर की दिशा में देखने को मिलेंगे। तो ये तो ही ऊपर की दिशा की बात, ये सारे अपने हो गए एज अ रेजिस्टेंस। बात आती है वैसे द सपोर्ट, तो सपोर्ट आप देखें कि कोई बड़े सपोर्ट तो है नहीं, यहाँ पर ही इन्हीं लेवल्स के आप मान के चल लीजिए। वन थर्टी एट पे अपना पहला सपोर्ट आएगा, अगर यहाँ से कोई माइनर पुल बैक बनता है। फर्दर अगर स्टॉक ड्रॉप होता है तो फिर next support in the line will be at one thirty five और वन थर्टी फाइव के बाद अपना जो सपोर्ट रहेगा लास्ट वो रहेगा वन थर्टी टू। फिलहाल अपन इतना ही लेके चल रहे हैं वन थर्टी फाइव पे कि स्टॉक होल्ड ऑन करके रहेगा, क्योंकि आप इस जोन को अगर पूरा देखें तो ये जोन एक अच्छा सा सपोर्ट बनाते हुए नजर आ रहा है। इस जोन के नीचे स्टॉक फिलहाल जा नहीं रहा है, तीन बार ही सपोर्ट यहाँ लिया है स्टॉक ने और ऑलरेडी दो बार यहाँ पे सपोर्ट बन चुका है, तो इंपॉर्टेंट जोन हैगा ये, और 130 के ऊपर ही आएगा स्टॉक, तो वो ज़्यादा वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जब तक 130 के ऊपर रहेगा तब तक यहाँ से आप ऊपर की दिशा निर्धारित कर सकती है स्टॉक। अब यहाँ से 130 ब्रेक होगा तो वीकनेस आ जाएगी, डेफिनेटली आएगी, और फिर स्टॉक नीचे की दिशा में 120 तक के लिए टेस्टिंग के लिए आएगा। तो कुछ ऐसे चलते नजर आने वाला है आपको इंडिया बुल रियल एस्टेट आने वाले दिनों में। तो नीचे के लिए ये अपने कुछ हो गए सपोर्ट। तो होपफुली अब आपको क्लियर होगा क्या कैसा मूव रहने वाला है। वेल, यहाँ पे कोई सिनेरियो मत रखिए पैनिक वाला, जो भी रिवर्सल आएगा तो या तो 150 से आ जाएगा अगर मार्केट को पसंद नहीं आया कि भाई नतीजे बिगड़ने वाले हैं, तो कल के दिन अगर मूव यहाँ चलता है तो वो ठीक है, अच्छी बात है, और थोड़ा बहुत ऊपर जाएगा तो यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें नतीजों पे डिपेंड करेंगी। नतीजे अच्छे आएंगे तो फिर यहाँ पे एक अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी, और बिगड़ते हैं तो फिर आपका कुछ ये सारा मोमेंटम रहेगा। भले ही नतीजे अच्छे आए बट एस्टिमेट अगर मिसमैच होता है तो भी स्टॉक नीचे ही आएगा, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना पड़ेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.